आप सभी का स्वागत करते हैं हम आपके अपने चैनल दोस्तों ये सामने आप देख रहे हैं जुहू चूपाटी और आज हम जुहू चूपाटी में रहने वाले फिल्मी कलाकारों के घर आपको चुन चुन कर दिखाएंगे जी हां दोस्तों और ये जे डबलू मेरियेट जुहू का जे डबलू मेरियेट दोस्तों हर सटाडे संडे बड़ी बड़ी पार्टी यहां पर और और गनाइस की जाती है और हम आपको लेकर जा रहा हैं सबसे पहले जुहू बस स्टेंड आपको दिखाएंगे हम लोग सांटा क्रूज से आ रहे हैं सांटा क्रूज से जुहू चुपाटी जुहू बस स्टेंड आने के लिए आप मात्र पांच रुपे में सांटा क्रूज वेस्ट से बस पकड़कर 231 नमबर की बस पकड़कर यहाँ पर आप आ सकते हैं यह जुहू का बस स्टेंड है और यहीं आसपास सारे के सारे फिल्में सितारे रहते हैं और यह यह चोपड़ा जी का घर जी हाँ दोस्तों बहुत सारी फिल्में इन्होंने बनाई है और यह अजे देवगन का घर शिवशक्ती अपार्टमेंट बंगलो जो है यहाँ पर नया रिनुवेशन होकर तयार हो चुका है दोस्तों इनके बंगले का नाम है शिवशक्ती और इसी के जस्ट सामने हमारे अपने धरम जी रहते हैं त क्योंकि अपने तो अपने होते हैं बाकी सब सपने होते हैं इसलिए हमने अपनों का फोटो डाला है तो चलिए धरम जी बहुत ही जब भी आप मिलते हैं तो ऐसा लगता है कि आपके अपने खुद के हैं और बहुत ही प्रेम भाव से मिलते हैं हमने तो बहुत सारा कारिया उनके साथ में किया भी है और ये हमारे धरमेंदर धरम जी धरम सिंग देओल जी का घर ये आप ये देख सकते हैं पंजाबी पुतर जी हाँ दोस्तो यमला पगला दिवाना और जांदार शांदार फिल्में इन्होंने दी है और फिल्म इंडस्ट्री के ही मैन का खिताब सबसे पहले इन्हें ही मिला था दोस्तो इसलिए हम भी इन्हीं के फैन है तो आपने जे और वीरू का घर हम आपको दिखाते हैं दोस्तो तो वीरू का घर आपने देख लिया अब हम आपको लिये चलते हैं जे के घर की और अमिजी के घर के जस पीछे ही दोस्तो ये धरम जी का घर है और पास ही मैं ये राइट साइड में अजे देवगन का घर शिव शक्ती ये हम जूम कर रहे हैं ये रिनोवेशन होppen कर इसका काम चल रहा है और हम आपको लेकर पहुँच चुके हैं चै के घर जी हाँ दोस्तो चै वीरू की जोड़ी तो हमेशा जब तक फिल्म इंडस्ट्री रहेगी जब तक ये काइनात रहेगी तब तक शोले फिल्म को कोई नहीं भूल सकता और यहीं पर अबिशिक बच्चन और एश्वर राय ब आपको दिखाते हैं यह जल्सा जी हां दोस्तों यह वी होटल को आप देख सकते हैं बिल्कुल जुहू होटल के साइड में ही वी होटल है और इसी के साइड में ही दोस्तों यह अमिजी का घर है जल्सा यह आप यह देख सकते हैं पूरा का पूरा यहां पर अमिजी के चार पाँच बंगलोज है जो हुमें वो भी हम आपको दिखाएंगे दोस्तों ये आप ये देख सकते हैं जलसा और इसके पश्चात हम आपको लिए चलते हैं नहीं के पीछे धर्मेंदर जी का घر है और जास पसी के पीछे दोस्तों ये हिमा माननी जी का घर है यहाँ पर इस वीडियो में ये हिमवानली जी के घर को आप ये देख सकते हैं दोस्तों ठाखी हो ने धान, भाई भर बहुत थी अच्छी भूमी का इन्होंने फिल्मों में निभाए है दोस्तों और हिमा जी के घर के जस्प, आगे ही दोस्तों पास ही में ये ये डैनी डैन्जपा साहब का घर है इन्होंने भी अभीने की दौर में बहुत अच्छी अच्छी फिल्में दी है जो दोस्तों बहुत अच्छी खलनायक रहे हैं कातिया को कौन भूल सकता है दोस्तों सनी डैनल साहब की फिल्म घातक और ये अब हम आपको लेकर आ चुके हैं अमित जी का एक और घर है ये प्रतीक शाह यहां पर अमित जी और जया बच्छन जी यहां पर निवास करते हैं ये आप ये देख सकते हैं पूरे बंगले को हम आपको खरीब से दिखा रहे हैं दोस्तों बहुत ही खुबसूरत आज आप जुहू में जितने भी फिल्म स्टार्स हैं सभी के घर आप देखेंगे और ये प्रतीक्षा दोस्तों संडे के रोज शाम को पांच बजे कभी जलसा में कभी प्रतीक्षा में और यहां पर दोस्तों भीड लग जाती है शाम को पांच बजे दोनों बंगलों में किसी में भी आप शाम को पांच बजे आजाईए तो दोनों में से एक बंगलों में दोस्तो वो अमिज जी बहार निकलते हैं और लोगों से मुलाकात करते हैं टाटा बाई बाई करते हैं और आप उनके दर्शन कर सकते हैं दोस्तो हिंदुस्तान के कोहिनूर हीरा है दोस्तो ये एक तो हमने देखा नहीं है लेकिन ये दूसरे जो हैं अमिजी हैं और ये पूरा जुहू की खुबसूरती की आप ये देख सकते हैं दोस्तो इसके पश्चाइट हम आपको लेकर आए हैं चीहां खामोश जीहां शत्रुगंसिना के घर पर और यहीं पर सुनाक्शी सिना उनकी बेटी शत्रुगंसिना के साथ में यहीं पर निवास करती है, उनके दो बेटे हैं, उन्होंने लव और कुश उनका नाम रखा, इसलिए अपने घर का नाम उन्होंने रामायना रखा है, दोस्तों ऐसे संसकार जिस इंसान के रहेंगे तो वो तो बात ही कुछ और होगी ना, इसलिए संसकार बड़े ही उत्तम होते हैं, यह रामायना नाम बहुत ही अद्भुत लगता है, और इसके पच्चा दोस्तों आठ नमबर रोड पर यह हम आपको लेकर आए हैं, अनिल कपूर सहाब, जी हाँ दोस्तों इन्होंने भी बड़ी ही गजब गजब हिट फिल्म में दी हैं दोस्तों मादूर में ही निवास करते हैं, और अब इसके पच्चा दोस्तों पास ही में बिल्डिंग है, रोहित शेटी जी हाँ शेटी टावर यह देख लीजिए आप, बहुत ही महनत करी है शेटी साहब ने, रोहित शेटी साहब ने, और पूरा एक फिल्म के बाद दूसरी फिल्म सुपर लुपर हीट फिल्म दी और उसके पच्चा उन्होंने यहाँ पर अपनी यह बिल्डिंग दोस्तों, अपनी माँ को तोफ़े में दी दोस्तों, यह देख सकते हैं आप, रोहित शेटी साहब की यह बिल्डिंग, यही पर अगर आप आडिशन देना चाहते हैं, तो यहाँ पर आकर रोहित शेटी साहब के साथ में उनकी फिल्मों में काम करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आकर आप आडिशन दे सकते हैं, यह पूरा एडरेस हम आपको दिखाते जा रहे हैं, और अब हम आपको जुहु चोपाटी दिखाए बगर कैसे रह सकते हैं, यहाँ की खुब जुहु चोपाटी का खुबसूरत नजारा यह आप यह देख लीजिए, में जुहु चोपाटी के पास में भी हम आपको लेकर जाएंगे, यह बैंडरा वर्ली सीलिंग का खुबसूरत नजारा यह देख सकते हैं, दोस्तों, कितना खुबसूरत लग रहा है, और यहाँ प दोस्तों हर एक मिनट में एक फ्लाइट टेक आउफ करती है और बहुत ही खुबसूरत नजारे रहते हैं दोस्तों और भई समुद्र देवता के दर्शन अवश्य करने चाहिए जो भी मुंबई शहर में आता है या कहीं पर भी जाता है क्योंकि जितनी भी नदियां हैं सभी स देख सकते हैं एक के बाद एक फ्लाइट से यहां से टेक आउफ करते हुए खुबसूरती के साथ में पूरा जुहुचो पाटी का आप आनंद ले सकते हैं दोस्तों बहुत ही खुबसूरत दोस्तों आनंद आ जाता है यह आप यह देख सकते हैं बच्चे लोग मस्ती कर र हैं आपके लिए इस तरीके से आप यहां पर आकर रील बना सकते हैं और इंस्टाग्राम पर और हमारे शॉर्ट्स होगरा अगर आपने नहीं देखे हैं तो शॉर्ट्स भी देखिए दोस्तो और बहुत ही अनंदा जाएगा आपको क्योंकि हम शुटिंग आप लाइन में ही कारे करते हैं इसलिए आपको इसे खुबसूरत शॉर्ट के बैंडरा वर्ली सेलिंग की खुबसूर्थी को आप यह देख सकते हैं दोस्तों दूर से बहुत ही मज़ेदार है दोस्तों जुहुचोपाटी तो अपने आप में यहां पर इसलिए हम पहले दू हो चुके हैं पूरे हम आपको करीब से दिखाएंगे यह पूरी जुहुचोपाटी का खुबसूरत दुरश्च हम आपको दिखा रहे हैं देश के कोने कोने से लोग आते हैं और समुद्र देवता के खास तर्शन करने के लिए क्योंकि समुद्र जो है दोस्तों मुंबई अपने आप में तो खुफसूरत है ही है और साथ में दोस्तों यहां पर फिल्मी सितारे भी है और आक देख सकते और समुद्र सीफ ए साथ में आप यहां पर रुकना चाहते हैं तो बस बजटिंग थोड़ा सा ज़ादा आत कर लीजिये और समुद्र की सेर्भी कर यह और मुंबई शहर में घुमने का भी आप आनन्द ले सकते हैं समुद्र की लहरों को देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही खुबसूरत नजारे यहां के अपने आप में और ये आप ये देख सकते हैं समुद्र के बीच में जुहुचूपाटी के बीच में यहाँ पर वाटर स्पोर्ट्स एक से एक है और ये आप देख सकते हैं तीवर गती की के साथ में कितनी स्पीड बोर्ट जो है बहुत ही फास्ट लेकर जाते हैं फास्ट वापस लेकर आते हैं और यहां पर आकर आप अपनी फैमिली के साथ में यहां पर आकर सुबह से लेकर शाम तक टाइम स्पेंड कर सकते हैं दोस्तों क्योंकि इसके बाद में बारिश जो है शुरू हो जाएगी उसके पश्चाथ जो है यह वाटरे स्पोर्स को बंद कर दिया जाता है जून जैसे ही शुरू होगा दोस्तों मुंबई शहर में तीन से चार महिने बारिश रहती है उस दोरान वाटरे स्पोर्स दोस्तों छोटे मोटे चालू रहते हैं लेकिन बीच में ज्यादा लेकर जाना बिलकुल भी खतरनाक हो सकता है यह आप यह देख सकते हैं वाटरे स्पोर्स को लोग बैटे हुए हैं और उलट पुलट कर दोस्तों समुद्र की सैर की जाती है और ये वाटर स्पोर्ट्स को आप ये देख सकते हैं बहुत ही खुबसूरत चलिए थोड़ा और करीब हम आपको लिए चलते हैं बिलकुल जुहु चुपाटी के पूरा संसेट तक का दरश्च हम आपको दिखाने वाले हैं ये देख सकते हैं आप कितनी भीड है दोस्तों औ और इसी भीड में शुटिंग करना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है इसलिए हमने पहले दूर से जाकर शान्ती के साथ में यहां पर फ्लाइट ठेका और टेक ओफ हो रही है यह आप ये देख सकते हैं हमने भी अपने कैमरे को रेडी कर लिया है ताकि इसका भी शॉट लें साथ में और जुहुचो पार्टी का भी शॉट लें ताकि हमारी यूट्यूब फैमली को खुबसूरत से खुबसूरत द्रश्य आपको देखने को मिले दोस्तों और बस जीवन में जितना हो सके इन्जॉय करिए और ऐसे ही अपने सपनों को साकार कीजिए पैसा कमाईए औ और अपने पैरों पर खड़े होईए दोस्तों आजकल शोशल मीडिया का जमाना है काम की कोई कमी नहीं है बस लगे रहिए जीवन में काम्यावी आपको मिलनी ही है और यूट्यूब पर सारी चीजें उपलब्ध है आजकी डेट में और पैसा कमाकर अपने फैमली को और मन की शांती तो दोस्तों तब ही मिलती है जब मन शांत रहता है नहीं तो ज्यादा पैसा कमाने के पर शाद भी इनसान शांती अनुभव करता है और पैसे से सब कुछ नहीं हो सकता है यह है यह इस तरीके की जो है खुशिया है अपनी फैमली के लिए आप जो है सकते हैं और चलिए ये सारी बाते तो ग्यान वाली बाते तो बहुत सारी होती ही रहती हैं यह आज मजे ले रहे हैं यहां पर जूच यो पाटी के तो यह आप यह देख सकते हैं दोस्तों स्पीड बोर्ट स्पीड बोर्ट में बैठ कर पूरा इंज्वाई करना मज़ा करना उसकी बात ही अलग है और दोस्तों मुंबई जो है आने वाले दिनों में दोस्तों दुबई को भी पीछे छोड़ देगा ऐसा यहां पर कारिकरम आने वाले समय में चल रहे हैं तो कि भारत वर्ष में चारो रितुएं हैं दोस्तों आप गर्मी के दिनों में आप दोस्तों हिमाले में जा सकते हैं चारो यात्राएं कर सकते हैं बदरीनात के जारनात कंगोतरी या मनोतरी और गर्मी के दिनों में आप थंड का अनुभव कर सकते हैं और हर तरहां की रितुएं अभी आए करीबन चार पांच दिन के पश्चा दोस्तो वर्षा रितू का आगमन हुने ही वाला है और सारी रितू हमारे भारत वर्ष में देख सकते हैं इसलिए इंडिया अपने आप में लोग दूर दराज से ना जाने कहां कहां से लोग यहां पर घूमने के लिए आते हैं क्योंकि कोई कोई एस तो ऐसे हैं जहां पर कि सूर्य देवत्या इतनी गर्मी नहीं दे पाते हैं इसलिए लोग यहां पर सनबात के लिए आते हैं और यह संसेट इसलिए जीवन में सुख दुख तो आते ही रहते हैं सुख आया है तो दुख भी आएगा दुख आया है तो सुख भी अवश्य आएगा जीवन में इसलिए हमेशा किसी भी समय घबराना नहीं हैं बस अपने आपको शान्त करके जीवन में बस आगे पढ़ते जाना हैं बस य हमारी यूट्यूब फैमली किसी भी परिस्थीति में हर समस्या का समाधान कर सके तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और ऐसे ही खुबसुरत वीडियो हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं गुडबाय नमस्ते सलाम सस्रेकाल अपना ख्यार रखिये फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में आपसे